Amitabh Bachchan, Dharmendra 1978 में ज़बरदस्त उनका, उनकी फिल्में आ रही थी, चल रही थी और राज कपूर साहब की सत्यम शिवम सुंदरम भी उसी वर्ष फिल्म आई थी। इस फिल्म का क्या बना, कैसे है, आ, कितना इसने टॉप टेन में ये रही या नहीं, इसी के बारे में आज इस वीडियो में आपको बताने दोस्तों जा रहे हैं। तो यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Muqaddar Ka Sikandar हो या सत्यम शिवम सुंदरम हो या फिर फांदेबाज हो, कई फिल्में ऐसी आई थी कि जिसमें जिन्होंने बहुत बढ़िया काम किया था, अच्छा खासा रेवेन्यू भी कमाया था। टॉप टेन फिल्में हैं, उन्हीं के बारे में आज जानकारी दे रहे हैं। दसवें नंबर से शुरू करते हैं दोस्तों। फांदेबाज धर्मेंद्र साहब की फिल्म थी दोस्तों। समीर गांगुली साहब ने उसको डायरेक्ट किया था और सुरजीत औजला ने इसको प्रोड्यूस किया था। धर्मेंद्र, मौसमी चटर्जी, प्रेम चोपड़ा साहब इस फिल्म में थे और म्यूज़िक था इसमें आर डी बर्मन साहब का। तो इसमें एक गाना बड़ा मशहूर हुआ था, अभी ग्यारह नहीं बजे हैं, किशोर दा की आवाज़ में बेहतरीन गाना था दोस्तों। उसके बाद नौवें नंबर की बात करें तो सत्यम शिवम सुंदरम जो फिल्म थी दोस्तों, इसी वर्ष 1978 में ही रिलीज़ हुई थी दोस्तों। तो इसके बारे में भी ये राज कपूर साहब ने ही डायरेक्ट की थी दोस्तों और इसको प्रोड्यूस भी राज कपूर साहब ने ही किया था। इसमें पद्मिनी कोल्हापुरी बतौर एक चाइल्ड आर्टिस्ट थी इसमें दोस्तों। तो इसका जो संगीत था वो लक्ष्मीकांत प्यारेलाल साहब का था। इसमें शशि कपूर, जीनत अमान ने बेहतरीन अदाकारी की थी और मुकेश साहब का इसमें आखिरी गीत था सत्यम शिवम सुंदरम फिल्म में जो। तो अगर आपको भी पता है कि मुकेश जी का आखिरी सॉन्ग कौन सी फिल्म में है तो आप कमेंट में ज़रूर दोस्तों लिखिए। फिल्म के गाने बेहतरीन गाने थे, सुपर डुपर गाने हिट हुए थे। भोर भई पनघट पे लता जी की आवाज़ में था। आनंद बख्शी साहब ने इसके गीत जो लिखे थे इसके फिल्म के, सत्यम शिवम सुंदरम जो टाइटल सॉन्ग था, यशोमती मैया से बोले नंदलाला, राधा क्यों गोरी मैं क्यों काला, ये सारे ही इसके गीत कह लीजिए, भजन भी हैं इसके, ठीक है जी। तो अब बात करते हैं आठवें नंबर पे, गंगा की सौगंध। जी हाँ, अमिताभ बच्चन Rekha की बेहतरीन फिल्म थी गंगा की सौगंध भी। सुल्तान अहमद ने इसको प्रोड्यूस और डायरेक्ट किया था। इसमें अमिताभ बच्चन, Rekha, Amjad Khan जैसे बोला कि बिंदु ने बेहतरीन अदाकारी इसमें की थी। संगीत कल्याण जी आनंद जी साहब का था। चल मुसाफिर तेरी मंजिल दूर है तो क्या हुआ, रफ़ी साहब की आवाज़ में क्या बात है, क्या गाना था जी।
एक और इसमें गाना था, आज भी दुनिया सुनती है उसको, मानो तो मैं गंगा माँ हूँ। तो ये लता जी की आवाज़ में ये इसका, ये फिल्म का दोस्तों ये गीत था। उसके बाद कस्में वादे फिल्म आई थी, अमिताभ बच्चन की थी वो भी। उसमें Raakhee Gulzar, रणधीर कपूर, नीतू सिंह, Amjad Khan ने काम किया था। रमेश बहल ने इसको प्रोड्यूस और डायरेक्ट किया था फिल्म को दोस्तों। फिल्म अच्छी खासी चली थी ये भी, आर डी बर्मन साहब का इसमें संगीत, गाने भी इसके अच्छे थे। टाइटल सॉन्ग जैसे था कस्में वादे निभाएंगे हम, उसके बाद आती रहेंगी बहारें, Kishore Kumar, अमित कुमार, Asha Bhosle की आवाज़ में ये गाना था। कल क्या होगा, आर डी बर्मन साहब की आवाज़ में ये गीत दोस्तों था। उसके बाद बात करते हैं एक और फिल्म की जो छठे नंबर पे थी। ये सारी जो जानकारी है आईएमडी और सोशल मीडिया या नेट, नेट से ही इकट्ठी की जाती है दोस्तों। स्वर्ग नरक फिल्म एक आई थी, संजीव कुमार, जितेंद्र, विनोद मेहरा, शबाना आजमी, तनुजा, मौसमी चटर्जी फिल्म के थे। दसारी नारायण राव ने इसको डायरेक्ट किया था फिल्म को और इसको प्रोड्यूस किया था बी नागी रेड्डी साहब ने दोस्तों। फिल्म का जो संगीत था वो राजेश रोशन जी ने दिया था। लीना ओ लीना दिल तूने छीना, Kishore Kumar साहब की आवाज़ में ये एक गाना था, इसका बड़ा चला था। इसके अलावा और भी इसका एक गीत था, आग है लगी हुई यहाँ वहाँ, रफ़ी साहब की आवाज़ में ये गीत था। इसके जो गीत लिखे थे वो आनंद बख्शी साहब ने दोस्तों इसके गीत लिखे थे। उसी वर्ष एक और बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारी फिल्म आई थी, मैं तुलसी तेरे आंगन की। जी हाँ दोस्तों, कमाल की फिल्म थी। Vinod Khanna थे इसमें, आशा पारेख थी इसमें, नूतन इसमें थी और राज खोसला साहब ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। प्रोड्यूसर भी उन्होंने ही राज खोसला साहब ने किया था। संगीत इसमें जो दिया था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल साहब ने दिया था। छाप तलक सब छीनी रे मोए नैना मिलाई के, लता जी और Asha Bhosle की आवाज़ में ये गीत था। नथनिया ने जो डाली, अनुराधा पौडवाल और हेमलता की आवाज़ में एक गीत था। ये खिड़की जो बंद रहती है, रफ़ी साहब की आवाज़ में बेहतरीन, बहुत ही खूबसूरत ये रफ़ी साहब की आवाज़ में था। शोभा गोटू की आवाज़ में एक गीत था इसमें, सैया रूठे गए मैं मनाती रही। उसके अलावा जो फिल्म का जो टाइटल सॉन्ग था, मैं तुलसी तेरे आंगन की, लता जी ने खूबसूरत अंदाज से बहुत ही बढ़िया तरीके से दोस्तों इसमें गाया था इसको। उसके बाद बात करते हैं धर्मेंद्र हेमा मालिनी की फिल्म थी आई, आज़ाद फिल्म आई थी। प्रमोद चक्रवर्ती ने ही इस फिल्म को प्रोड्यूस और डायरेक्ट किया था दोस्तों। इसमें धर्मेंद्र हेमा मालिनी के अलावा प्रेम चोपड़ा साहब भी थे और साथ में केस्टो मुखर्जी भी थे। जैसा कि आपको बताया कि ये वर्ष जो थे इसमें धर्मेंद्र, अमिताभ बच्चन, हेमा मालिनी, ये बेहतरीन इनके साल गुजर रहे थे। बड़ी बड़ी फिल्में इनकी आ रही थी और फिल्में सुपर डुपर हिट हो रही थी दोस्तों। इसमें राहुल देव बर्मन साहब का संगीत था। इसमें गाना था लता जी और किशोर दा की आवाज़ में, जान की कसम कुछ कहते हैं हम, ये कौन मिल गया, लता जी की आवाज़ में दोस्तों ये गीत था। मैं हूँ तेरी तेरी प्रेम दीवानी, लता जी की आवाज़ में ये आज़ाद फिल्म का दोस्तों गीत था। उसके बाद बात करें एक और बहुत बड़ी फिल्म थी, डॉन फिल्म आई थी। एक बार फिर अमिताभ बच्चन थे इस फिल्म में, ज़ीनत अमान, प्राण मैकमोहन साहब इससे इसमें थे। इसको डायरेक्टर चंद्र बारोट ने किया था। रिटर्न जो था लिखा था इसको सलीम जावेद साहब ने। उस समय सलीम जावेद की जोड़ी जो थी वो कमाल कर रही थी और एक से बढ़कर एक बेहतरीन फिल्में वो भी दे रहे थे। नरीमन ईरानी साहब ने इसको प्रोड्यूस किया था। इसमें जो संगीत दिया था वो कल्याण जी आनंद जी साहब ने दिया था। जिसका मुझे था इंतज़ार, जिसके लिए दिल था बेकरार, लता जी और किशोर दा की आवाज़ में ये गाना था। खाई के पान बनारस वाला, Kishore Kumar साहब की आवाज़, अरे क्या बात है गाना। ये है बम्बई नगरिया, अब देख बबुआ, मैं हूँ डॉन, ये टाइटल सॉन्ग था डॉन फिल्म का दोस्तों। अब बात करते हैं दूसरे नंबर की जो फिल्म उस वर्ष थी, त्रिशूल फिल्म थी दोस्तों। उस सब आई अमिताभ बच्चन, शशि कपूर, संजीव कुमार, हेमा मालिनी, Raakhee Gulzar, सचिन, एक मल्टी स्टारर फिल्म थी दोस्तों। मल्टी स्टारर फिल्में भी उस समय बहुत आती थी। यश चोपड़ा द्वारा ये निर्देशन इस फिल्म का दोस्तों किया गया था और इसका जो प्रोड्यूसर थे इसके वो गुलशन राय साहब थे। उन्होंने ये फिल्म को प्रोड्यूस दोस्तों किया था। इसमें खयाम साहब का इसमें संगीत था। इसमें गाने थे गापूजी गापूजी गम गम। इसमें जैसे आपको बताया कि इसमें उनको पर क्या नाम था, पूनम ढिल्लों भी इसमें थी, सचिन भी थे। उन्होंने ये उनके ऊपर ये गीत दोस्तों फिल्माया गया था। जारी बहनिया जा, Kishore Kumar, यसुदास और पामेला चोपड़ा की आवाज़ में ये गाना था। मोहब्बत बड़े काम की चीज़ है, Kishore Kumar, लता मंगेशकर और यसुदास की आवाज़ में ये गीत था। जाने मन तुम कमाल करती हो, लता जी और Kishore Kumar साहब का ये भी बहुत प्यारा, बहुत ही सुरीला, ज़बरदस्त एक गीत था। आपकी महकी हुई जुल्फ़ों को, वाह क्या बात है, लता जी और यशुदा की आवाज़ में, यसुदास की आवाज़ में ये गीत था दोस्तों। जो सबसे ज़्यादा फिल्म चली थी अभी उसकी बात करने जा रहे हैं, Muqaddar Ka Sikandar ज़बरदस्त फिल्म एक आई थी। Prakash Mehra साहब ने फिल्म को डायरेक्ट किया था और इसके जो कह लीजिए निर्माता वो भी Prakash Mehra ही थे। इसमें अमिताभ बच्चन एक बार फिर, Vinod Khanna थे, Raakhee Gulzar, Rekha, Amjad Khan, और कमाल की फिल्म थी। कल्याण जी आनंद जी का इसमें संगीत था। इसमें इसमें टाइटल सॉन्ग का भी जो Muqaddar Ka Sikandar Kishore Kumar साहब की आवाज़ में था, ये एक इसका सैड पार्ट भी था इसी गीत का दोस्तों। उसके अलावा ओ साथी रे तेरे बिना भी क्या जीना, Kishore Kumar साहब की आवाज़ में ये गाना था, मेल वर्जन इसमें था और फीमेल वर्जन Asha Bhosle ने ये गाया था। Pyar Zindagi Hai Pyar Bandagi Hai, ये भी गाना कमाल का था, दिल तो है दिल लता जी की आवाज़ में। तो ये तो दोस्तों थे कि इसमें एक और गीत है, सलाम में इश्क मेरी जान ज़रा कबूल कर लो, Kishore Kumar और लता जी की आवाज़ में कव्वाली टाइप था ये गीत दोस्तों। तो ये थे 1978 में जो टॉप 10 की बेहतरीन फिल्में थी दोस्तों, उन्हीं के बारे में आज इस वीडियो में आपको बताया गया। वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। धन्यवाद।